देखिए, बहुत से लोगों के ये सवाल होते हैं कि हम हमारे घर की जो छत है उसके ऊपर watarproofing नहीं बल्कि tile लगवाना चाहते हैं, तो आप ये भी बताइए कि हम tile कौन से लगवाएं और उसे कौन से तरीके से लगवाएं। यानी कि अगर हम watarproofing का काम भी करवाएं तो जिसकी थिकनेस भी ज़्यादा ना हो, क्योंकि जो ब्रिक वर्क होते हैं, जो आईपीएस फ्लोरिंग होती है, इनकी थिकनेस हमें बहुत देखने के लिए मिलती है और ये देखने में भी उतने अच्छे नहीं लगते हैं। तो ऐसा कौन सी फ्लोरिंग हम करवाएं या कौन सी watarproofing ट्रीटमेंट हम करवाएं जिसके ऊपर हम tile का वर्क करवा सके और उसकी जो थिकनेस है वो भी हमें कम से कम देखने के लिए मिले, और हम हमारी छत पर tile भी कौन से लगवाएं। तो इन तीनों सवालों के जवाब आज हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करें, बेल आइकन हिट करें ताकि आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। देखिए, सबसे पहला सवाल कि आप अपने छत पे कौन सी watarproofing कराएं जिससे आपको थिकनेस कम से कम मिले। देखिए, सबसे पहली बात तो जो ब्रिक वर्क होती है, जो आईपीएस फ्लोरिंग होती है और भी जितने तरह के आप watarproofing ट्रीटमेंट देखते हैं, उनकी सबसे जो मेन बड़ी समस्या है वो कि इसमें आपको थिकनेस जो है ज़्यादा से ज़्यादा मिलती है। यानी आप कितनी भी इसमें कोशिश करें कम से कम इसकी मार्जिन चार इंच आती ही है। तो यहाँ पे हम आपको एक चीज़ ये बता रहे हैं कि अगर आप मेटल कोबा, ध्यान दीजिएगा, यहाँ अगर आप मेटल कोबा पे जाते हैं तो इसकी थिकनेस आपको बहुत ही कम मिलती है, कम से कम डेढ़ इंच, कम से कम इसकी जो थिकनेस है आपको डेढ़ इंच मिलती है। तो आप tile वर्क कराने से पहले अपने छत पर अगर मेटल कोबा करवा लेते हैं तो ये आपकी छत को लीकेज और सीपेज से पूरी तरह से सुरक्षित कर देता है और इसके ऊपर आप tile वर्क करवा सकते हैं। अब दूसरा सवाल आता है कि हमें tile जो है छत पे कौन से यूज़ करने चाहिए। देखिए, इसमें अगर आप अपने छत पे tile लगवाना चाहते हैं तो इसमें जो सिरेमिक tile आते हैं आप छत पे इनका उपयोग करें, क्योंकि जो नॉर्मल tile होते हैं उनमें ऊपर पॉलिश बस रहती है, ये जल्दी ख़राब हो जाते हैं और छत के लिए सही नहीं है, क्योंकि छत पे जो tile लगने होते हैं उन्हें मौसम की मार झेलने पड़ती है, जिससे जो tile है वो जल्दी डलनेस और डल हो जाते हैं और डलनेस उनमें जल्दी देखने को लिए मिलती है। दूसरा जो अगर आप डबल चार्ज लगवाते हैं तो ये आपको कॉस्टली ज़्यादा पड़ते हैं और ये भी कुछ समय बाद उतनी इनकी जो चमक रहती है वो ख़त्म हो जाती है। अब इसमें तीसरा सवाल ये आता है कि जो हम छत पर tile लगवाना चाहते हैं, हमने नीचे मेटल कोबा करवा दिया, tile हमने चूज़ कर लिया, हमें सिरेमिक tile लगवाने हैं। दूसरा कि अब इसे कौन से तरीके से लगाया जाए ताकि जो लीकेज और सीपेज की समस्या है वो बिल्कुल जीरो हो जाए, यानी कि पानी अंदर जा ही नहीं सके। तो देखिए, सबसे पहली बात तो जो नॉर्मल तरीका है tile लगाने का, जॉइंट से जॉइंट मिलाकर आप इस तरीके से तो बिल्कुल भी अपने छत के ऊपर tile नहीं लगवाएं।
इसमें जो दूसरा तरीका आता है वो है रेड्यूसर डलवा के, यानी कि जिसमें बीच में एपॉक्सी भरी जाती है वो तरीका। लेकिन यहाँ पे आपको इसमें जो बीच में एपॉक्सी भरी जाती है, जो रेड्यूसर डालकर tile लगाए जाते हैं उनमें, तो आपको यहाँ एपॉक्सी नहीं बल्कि जो 302 SBR chemical है उसके साथ सीमेंट का पेस्ट बनाकर इनके जॉइंट में भरना है। अगर आप इस तरीके से अपने छत के ऊपर tile लगाते हैं तो हम आपको गारंटी देते हैं कि आपके छत में कभी सीपेज होगा ही नहीं और आपका जो छत जिसमें आप चाहते हैं कि हम tile वर्क कराएं वो देखने में भी अच्छा लगेगा। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। चैनल पर नए तो चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।